मच्छरों से परेशान है, मच्छर काटते हैं तो ये फोल्डेबल Mosquito net ले लीजिए, अपने बेड में बढ़िया सोते समय इसको लगा लीजिए और बहुत ही अच्छा घर के तरह जालीदार बिल्कुल, जब चाहिए खोल के निकाल लीजिए और फोल्ड करके रख दीजिए। ये toilet cleaning brush with fish holder है, इसमें आप क्लीन करने के लिए ना, toilet क्लीन करने के बाद बढ़िया होल्ड कर दीजिए, क्योंकि इधर उधर ब्रश पड़ा रहता है ना, अच्छा नहीं लगता है गाइज। तो पेस्ट कंट्रोल का सवाल है भाई, तो इसको आप अपना बढ़िया इसको होल्ड कर दीजिए। साथ में आता है दोनों, होल्डर प्लस ब्रश। ये पोर्टेबल Laundry basket है। गंदे कपड़ों को रखना सबसे मुश्किल काम होता है, कहाँ रखें, तो इस Laundry basket में डाल दीजिए। जब मशीन लगाना हो, धोना हो तो इसको उठाइए और सीधा और मशीन में अपना पलट दीजिए कपड़ों को, मशीन से धुल जाएंगे। बढ़िया आपका बास्केट है, कहीं पड़ा रहे बालकनी में। ये और ये है गाइस किचन के छोटे-छोटे सामानों को, मसाले वगैरह सब कुछ ऑर्गेनाइज करने के लिए, चम्मच, स्पून, जो भी सारे सामान हैं आपके, चाकू छुरी, उन सबको एक ही जगह व्यवस्थित करने के लिए आप इसको आज सलाद वगैरह या फिर कुछ नाश्ता वगैरह लेने के लिए इस तरह का आप ले आइए। तीन खांचे का प्लेट है ये, तीनों में अलग-अलग डिशेस रखकर अपने दोस्तों को, जो भी फ्रेंड्स सहेलियों को खिलाइए, नाश्ता करिए। और इस तरह का Chopper देखिए, बहुत ही इजी Chopper, इसमें सलाद वगैरह काटने के लिए, खीरा वीरा चिप्स काटने के लिए, मल्टीपर्पज़ यूज़ करने के Chopper हमेशा के लिए। गाइज ये है आपके घर के लिए सीढ़ी, जिसका उपयोग आप घर का कुछ ऊपर रखा हुआ सामान उतारने रखने के लिए भी कर सकते हैं। और साथ ही इस सीढ़ी का उपयोग आप कपड़ों को फैलाने के लिए अपनी बालकनी में रखकर इजली कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा काम की चीज़ है, इसको फोल्ड करके रख भी सकते हैं। और गाइस ये है smart डस्टबिन, सेंस करता है ये, आप हाथ जैसे ही ले जाएंगे ना, सेंस कर लेगा हाथ पैर, तो कूड़ा वूड़ा डालने के लिए आप इसको उपयोग में ला सकते हैं। अब ऑटोमेटिक खुल जाएगा। ये है मैनुअल वाले, जो कि ये भी काम के हैं, इनको भी आप दीवार वीवार में होल्ड करके और इसका भी उपयोग कर सकते हैं। तो डस्ट ये है अलमीरा, किचन के लिए अलमीरा गाइस, बहुत ही अच्छा अलमीरा है। ये पहले के ज़माने से आ रहा है इस टाइप का अलमीरा। इसको आप किचन में, bathroom में, कहीं बाथ सॉरी bathroom में नहीं, बेडरूम में रख सकते हैं। इसमें सामानों को आप अपने ऑर्गेनाइज कर सकते हैं, कई तरह के सामानों को ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। सेल्फ एडेसिव ब्रश मंजन रखने के लिए बहुत अच्छा है, bathroom के लिए आपका ये ब्रश शेप रहता है। कई बार है ना कीड़े वीड़े भी आगे उड़ के बैठ जाते हैं ब्रश में, फिर आप उसी को उसी से ब्रश करते हैं। टूथपेस्ट निकालने के लिए बहुत अच्छा बना। Stool कितने काम का है ना, इसको आप डिनर करते समय यूज़ कर सकते हैं। और फिर कहीं भी ऊपर चढ़ना उतरना, ये तो लिपट रही हैं। और फिर क्या है ना कि इनको फोल्ड करके आराम से कहीं रख भी सकते हैं, इस आपका स्पेस भी नहीं घेरते हैं ज़्यादा। अब प्याज को छीलने का तो भाई नया ही तरीका आ गया है। इस तरीके से आप छीलेंगे ना तो मस्त चाउमीन वाउमीन बनाने के लिए तो खा, खासकर बहुत ही बेहतरीन है गाइस। इस तरह का आप ले आइए, मेहनत भी कम लगती है। हाँ, साइज़ के सलाद काटने के लिए ना सलाद Chopper नाइफ बहुत ही शानदार है, अलग अलग डिज़ाइन में इसमें सलाद काटते हैं। वॉल माउंटेड Rack, इसमें आप अपने Lid holder है, इसमें आप अपने बड़े बड़े आइटम्स, बर्तन वगैरह है ना, ढक्कन खासकर हैंग कर सकते हैं किचन में कहीं भी लगाकर। और गाइज़ ये है मेकअप बॉक्स ऑर्गेनाइजर। आप अपने चाहे तो ड्रेसिंग में, चाहे तो बेडरूम, बाथरूम में कहीं भी इसको रखकर मेकअप के सामान को ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। काफ़ी सुंदर लगता है देखने में और प्लास्टिक का बना हुआ है, काफ़ी अच्छे रेट में आपको मिल जाता है ये अमेजोन पर। तो कई कई कलर में उपलब्ध है ये। चप्पल टंगा सकते हैं, काफ़ी अच्छा है, दीवार में स्पेस भी कम घेरता है और चप्पलों को धो धा के इसमें बढ़िया आप हैंग कर सकते हैं तो काफ़ी अच्छा लगता है। ये जब भी कुछ सब्जी भाजी धोना हो या फिर थाली में बचा हुआ कूड़ा है उसको रखने के लिए काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट है, इसको छान सकते हैं, इसमें कुल मिला के पानी निकल जाएगा। और ये किचन के स्लैब में कॉर्नर में रखने के लिए छोटा सा बहुत ही अच्छा Rack है।
और गाइज ये है Bottle cleaning brush. इस ब्रश के माध्यम से आप बॉटल जहां भी हाथ नहीं पहुंचता ना उसको क्लीन कर सकते हैं। अलग अलग शेप में ब्रश का दिया गया है तो बढ़िया से साफ़ हो जाता है बॉटल वगैरह, डब्बे जो भी साफ़ करना है आपको। ये है ट्यूब डिस्पेंसर, इसमें आप पानी को भर के ये मतलब फोल्ड भी हो जाता है, पानी को भर के वैसे रख दीजिए, जब ज़रूरत नहीं हो तो इसको फोल्ड करके रख दीजिए, तो देखने में भी सुंदर है और जगह भी नहीं घेरता है। और ये किचन कॉर्नर Rack है, इसको प्लास्टिक का बना हुआ, आराम से आप इसको ऑर्गेनाइज करके सारे सामान किचन या वॉशरूम में हैंड वॉश यूज़ करते हैं ना, तो इसको इस तरह से दीवार में होल्ड कर दीजिए। ये होल्डर है सेल्फ एडहेसिव, इसको दीवार में लगाकर अपने वॉशरूम वगैरह में और इसको होल्ड कर दीजिए बढ़िया। सिलिकॉन का बना हुआ ये पेस्ट्री मेकर है, इसमें तरह तरह की चीज़ें डिशेस आप बना सकते हैं सिलिकॉन का, इसलिए चिपकेगा नहीं कोई भी सामान। एग वगैरह भी बना सकते हैं, इसमें ऑमलेट बढ़िया बन जाएगा। तो ये इतना अच्छा प्रोडक्ट है, ऐसा भी नहीं कि गर्म होने पर आपके तवे में किसी भी चीज़ में चिपक जाएगा। इसमें अलग अलग बढ़िया गोल गोल शेप में ऑमलेट हो गया या फिर अप्पे मेकर हो गया, बहुत सारी चीज़ें बन जाती हैं। ये है आपके पाइनएप्पल सीड्स निकालने के लिए, या अलग अलग फ्रूट से सीड निकाल, लहसुन वगैरह भी छील सकते हैं इससे। किसी भी चीज़ का आप छिलका इससे इजीली निकाल सकते हैं। बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट है गाइस और काफ़ी सस्ते रेट में मिल जाता है। ये आपका शू क्लीनिंग ब्रश है, इसमें लिक्विड डालकर शूज़ को क्लीन कर सकते हैं, कपड़े वगैरह भी इससे धो सकते हैं। बहुत ही बढ़िया और अमेजोन पर काफ़ी सस्ते रेट पर ये आपको मिल जाता है। ऐसी चीज़ें रखने से आपको बहुत सहूलियत मिल जाती है घर में। और इसमें आप मेडिसिन, अलग-अलग टैबलेट्स वगैरह भर के, पेट दर्द की, सिर दर्द की, बुखार की दवाई भर के इसको ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। जब ज़रूरत पड़े इसको यूज़ कर लीजिए, कोई भी समस्या नहीं होती इन सब चीज़ों को रखने के बाद। और ये अगला दिखा इलेक्ट्रिक ब्लेंडर, इसमें आप एनर्जी ड्रिंक्स बना सकते हैं, अपना पानी गर्म करके कुछ भी कॉफ़ी, ऑमलेट वगैरह मतलब घोल सकते हैं। घोलने के लिए बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट है ये। और छोटा सा स्मॉल सा है, कहीं भी इसको ले भी जा सकते हैं। सोफ़ा कम बेड है, घर में दिन में आप सोफे की तरह यूज़ कीजिए, रात में बेड के लिए आप इसको निकाल सकते हैं। तो काफ़ी अच्छा फर्नीचर का बना हुआ, लकड़ी का बना हुआ है, लुक वाइज भी काफ़ी सुंदर लगता है और कोई ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आती इसको, छोटा सा है। और ये दिखा रहे हैं वाटरमेलन कटर, इसमें आप बढ़िया एक शेप में बिना छीले बिना काटे आप वाटरमेलन को बढ़िया निकाल सकते हैं, पीसेस निकाल सकते हैं और कोई गेस्ट वगैरह आए उसको सर्व भी खुद भी खा सकते हैं। इसमें एक साइड में स्पून भी दिया गया है खाने के लिए, तो इस जैसे कांटे वाला होता है। ये कॉर्न कटर है गाइस, अलग अलग दाने निकल जाते हैं, बहुत ही अस्सी रुपये का मात्र मिलता है अमेज़न में और काफ़ी इजीली निकल जाता है, तो इसमें आपको समस्या नहीं होती है। तो इन सब चीज़ों को आप ये देखिए, क्लॉथ ऑर्गेनाइज़र है, इसमें आप कपड़ों को ऑर्गेनाइज करके अलमारी में रख दीजिए, कपड़े इधर उधर बिखरते नहीं हैं और ढूंढने में कोई समस्या नहीं होती, क्योंकि कपड़े अलमारी में कैसे भी रख दो आप, ढूंढने में दिक्कत तो होती है। इन सब चीज़ों में ऑर्गेनाइज करके। और गाइज ये नेक्स्ट आप देख लीजिए, ऑरेंज जूसर है, इसमें आप किसी भी चीज़ के छोटे-छोटे चीज़ों का जूस निकाल सकते हैं, सिंगल पर्सन के लिए, मतलब जूस बना के, और इजीली कहीं लेके भी जा सकते हैं। काफ़ी छोटा सा प्रोडक्ट है ये, काफ़ी सस्ता मिल जाता है। और ये है सीलिंग मशीन, इससे आप जो भी कुछ सील करना हो ना, घर में बचा हुआ कुछ पैकेट्स में है ना, चिप्स वगैरह, नमकीन वगैरह, इसको आप सील करके रख दीजिए, आपका सामान वैसे का वैसे रहेगा, गिरेगा भी नहीं। छोटा सा प्रोडक्ट है। पिकल ऑर्गेनाइजर है, इसमें अलग-अलग तरह के अचार वगैरह या फिर मसाले ऑर्गेनाइज करके रख सकते हैं। काफ़ी सुंदर सा लगता है ये, प्लास्टिक का बना हुआ है, इसमें रस्ट वगैरह नहीं। ये है स्टील स्ट्रेनर बास्केट, इसमें आप थाली में बचा हुआ कूड़ा भी डाल सकते हैं और इसको डस्टबिन में डाल दीजिए, या फिर कुछ धोना वोना होना, सब्जी वगैरह धोना हो तो आराम से धो के उसमें, और फिर गिरेगा भी नहीं, बहुत अच्छा है ये। गाइज ये है आपका राइस कंटेनर बास्केट, इसमें आप राइस को धो सकते हैं, राइस निकाल कर। ये थे कुछ ऐसे प्रोडक्ट जो आपके बड़े काम के हैं। अगर आप इन प्रोडक्ट को खरीदना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे रखा है, वहां से जाके आप डायरेक्ट इनको परचेज कर सकते हैं। और वीडियो अगर पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल Fine Dose को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक बाय।